Hello Friends, मैं हूं अनुज और आप सभी का स्वागत करता हूं आज के एक नए Video में। सो गाइज, आज की इस Video में आपको सिखाएंगे कि कैसे आप mobile में कुछ भी हिंदी में Typing कर सकते हैं, वो भी इंग्लिश कीवर्ड यूज करके। जैसे कि मेरा नाम ही हिंदी में टाइप करना होगा, जैसे अनुज लिखना है हिंदी में, तो मैं सिर्फ लिखूंगा ए एन यू जे, तो वो ऑटोमेटिक हिंदी में लिखा जाएगा। सो गाइज, ये ट्रिक काफ़ी कमाल की है। इसके लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप अपने mobile के सेटिंग में जाकर आपको मैं बताऊंगा क्या करना है, जिसके बाद आप आसानी से इंग्लिश कीवर्ड यूज़ करके आप कुछ भी हिंदी में Typing कर सकते हैं। तो गाइस, Video बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो Video को लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर अगर नए हो तो कृपया चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो चलिए गाइस, आज का Video हम शुरू करते हैं।
तो Friends, मैं अपने mobile स्क्रीन पर आ गया हूं। तो यहां पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने इंग्लिश keyboard की मदद से hindi typing कर सकते हैं। तो मैं यहां पर अपना नोट्स ओपन कर लेता हूं, क्योंकि मैं यहीं पर आपको बताऊंगा कैसे आपको hindi typing करना है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर Keyboard ओपन हो गया, तो मैं यहाँ पर अभी, अभी कुछ भी लिख रहा हूँ तो वो सिंपली इंग्लिश में ही लिखा रहा है। तो सिंपली आपको हिंदी में लिखने के लिए आपको हिंदी Keyboard को ऐड करना पड़ता है। तो हिंदी Keyboard ऐड करने के लिए अपने Keyboard में यहाँ पर थ्री डॉट पर दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करके नीचे सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक लैंग्वेज का ऑप्शन मिलेगा, उस पर सिंपली क्लिक करने के बाद नीचे आपको ऐड Keyboard का ऑप्शन मिलेगा, जिससे आप हिंदी Keyboard को ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ ऐड Keyboard पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर आपको बहुत सारे लैंग्वेज आ जाएंगे। तो आपको सिंपली हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको थर्ड नंबर में हिंदी इंडिया का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ बहुत सारे हिंदी का Keyboard मिल जाएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर इंग्लिश टू हिंदी का ऑप्शन है शुरू में है जो A B C dash Hindi, simply आपको यही सिलेक्ट करना है और कोई सिलेक्ट नहीं करना है। सिंपली इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको डन पर क्लिक कर देना है। जैसे डन पर क्लिक करेंगे आपका हिंदी Keyboard ऐड हो जाएगा। तो ऐड होने का चलिए आपको दिखाते हैं कि कैसे आपको hindi typing करना है। तो मैं बैक आ जाता हूँ, तो मैं यहाँ पर Keyboard खोल दिया। तो मैं अभी भी अगर टाइप करूँगा तो मुझे मैं ये इंग्लिश में ही टाइप होगा। तो सिंपली आपको हिंदी Keyboard को लाने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर आइकन का एक आइकन मिलेगा। जैसे आप इस आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपका Keyboard हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अभी भी अब लेकिन Keyboard आपका इंग्लिश में ही है, लेकिन आप इससे hindi typing कर सकते हैं। जैसे चलिए मैं आपको hindi typing करके दिखाता हूँ। जैसे मैं Anuj Typing Anuj हिंदी में लिखना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं simply A N U J Anuj English में लिखूंगा तो देखिए सिंपली आपको हिंदी में Typing हो गया है। जैसे मैं राम इंग्लिश हिंदी में लिखना चाहता हूँ तो सिंपली राम का इंग्लिश में स्पेलिंग लिखूंगा आर ए एम। जैसे आर एम लिखूंगा तो ऊपर में राम लिखा रहा है। अब इस तरह से आप आसानी से कोई भी हिंदी को, कोई भी हिंदी का सेंटेंस या, या वर्ड आपको सिंपली इंग्लिश में ही टाइप करके हिंदी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो Friends, ये थी वो ट्रिक जिससे आप अपने इंग्लिश कीबोर्ड्स की मदद से ही हिंदी में Typing कर सकते हैं।
तो Friends, देखा कितनी आसानी तरीके से मात्र अपने mobile के सेटिंग्स में कुछ छेड़छाड़ करने के बाद आप आसानी से इंग्लिश कीवर्ड यूज़ करके आप कुछ भी Typing कर सकते हैं, वो भी हिंदी में। सो, उम्मीद करता हूं कि आज का ये Video आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा होगा। Video अच्छा लगा इसे लाइक कीजिए और चैनल पर अगर नए हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग Video इस चैनल पे अपलोड करते रहता हूँ। और आप लोगों ने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। मेरा आईडी है Anuj sharma जीरो वन, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ आज का Video आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए Thanks for Watching.